Welcome to new lesson. So आज के लेसन में हम कंटेंट स्ट्रेटेजी समझने वाले थे, कैसे आप कंटेंट स्ट्रेटेजी अपने प्लान कर सकते हो। But before we do that, पहले हम आज के लेसन में सीखते हैं एक यूट्यूब चैनल बनाना, और अगेन कल के लेसन में फिर हम सीखेंगे कंटेंट स्ट्रेटेजी। ठीक है जी, तो आज हम बनाते हैं YouTube channel. So YouTube channel again बनाना बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा ईजी है। आप में से काफी सारे लोगों के हो सकता है पहले से यूट्यूब चैनल हो। सो यूट्यूब चैनल बनाने के लिए आपको सिंपली लॉग इन करना है यूट्यूब डॉट कॉम पे। आपके पास एक जीमेल आईडी होनी चाहिए और यहाँ पे मैं यूट्यूब डॉट कॉम पे हूँ और आपको यहाँ पे जो आपके प्रोफाइल वाला आइकन दिखता है उसे क्लिक करना है। Then you will see option create channel, right? You can see it here, create a channel. So just click create a channel. Then एक ये कुछ आएगा आपके पास, योर क्रिएटर जर्नी बिगिंस करके। सो सिंपल आपको कर देना है गेट स्टार्टेड। ठीक है, देन ये पूछ रहा है कि क्या आप अपना नाम यूज करना चाहते हो, दीपक सिंह जो मेरा नाम है, या कोई आप दूसरा नाम यूज करना चाहते हो। ठीक है, तो मैं कर देता हूं से यूजर कस्टम नेम और इसे मैं कर देता हूं सेलेक्ट। अब आप यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख सकते हो। ठीक है, तो से मैं यहाँ पे लिख देता हूं यूट्यूब कोर्स। ठीक है, जस्ट यूट्यूब कोर्स लिख देता हूं और I understand, और उसके बाद मैं कर देता हूं इसको क्रिएट। ठीक है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल। और अब ये क्रिएट हो जाएगा हमारा चैनल, राइट। तो चैनल क्रिएट हो चुका है। अब ये कह रहा है मेरे से यहाँ पे अपलोड करने के लिए अपना प्रोफाइल पिक्चर। ठीक है, सो आप एक अपना प्रोफाइल पिक्चर बना लो कैनवा वगैरह में और वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। तो मैं सिंपल एक काम करता हूँ, कैनवा पे एक प्रोफाइल पिक्चर बना लेता हूँ और उसको मैं यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। ठीक है, तो मैं यहाँ पे कैनवा पे गया और एक से मैं क्रिएट डिजाइन करता हूँ कैनवा पे और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ लोगो। ये मैंने लोगो लिया और इसको मैं सिंपल ब्लैक बैकग्राउंड ले लेता हूँ और इसका यहाँ पे मैं नाम कर देता हूँ। देखो ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा फॉन्ट, तो इसको उड़ाते हैं और टेक्स्ट पे जाते हैं और ये वाला फॉन्ट ले लेते हैं। देखो ये ब्लैक आ रहा है, तो यहाँ से सेलेक्ट करके कलर चेंज कर देते हैं यूट्यूब और देन मैं रख देता हूँ कोर्स। ठीक है, आप अपने ब्रांड के हिसाब से, जो भी आपका ब्रांड है उस हिसाब से आप नाम लिख सकते हो। और यहाँ पे मैं फॉन्ट ले लेता हूँ न्यू नीटो, और आप कोई भी फॉन्ट ले सकते हो जो भी आपको पसंद हो। और वाई टी कोर्स, और यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको डाउनलोड।
ठीक है जी। अब वापस जाते हैं और यहाँ पे अपलोड पिक्चर, यहाँ से अपलोड करते हैं। ये रहा, ये हमारा अपलोड हो गया, राइट। अब यहाँ पे आप अपने चैनल का थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दे दो, ठीक है, थोड़ा सा बता दो कि आपका चैनल किस बारे में है। अच्छा डिस्क्रिप्शन देना बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो सपोज करते हैं कि ये जो मेरा चैनल है ये है अबाउट यूट्यूब, कि कैसे आप यूट्यूब पे चैनल बनाओ, क्या करो नहीं करो। तो यूट्यूब के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए मैं ये चैनल बना रहा हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे बहुत ही अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिखूंगा। तो से मैं लिखता हूं, अगेन थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, अभी मैं इन, तुरंत लिखता हूं कि want to start and grow a YouTube channel और want step by step tutorials on uh, how to grow a YouTube channel. अब देखो यहाँ पे जो मैंने दूसरा ये लिखा है, पहला तो मैंने लिखा है want step by step, want to start and grow a YouTube channel, then मैंने लिखा है want step by step tutorials on how to grow a YouTube channel, है ना। तो देखो how to grow a YouTube channel मैंने जानबूझ के यहाँ पे एक कीवर्ड का यूज किया है, है ना। तो आपको भी एक कीवर्ड हैवी लिखना है, थोड़े कीवर्ड का यूज करना है ताकि जो आपका चैनल है वो जब कोई कीवर्ड सर्च करे तो उसमें अपीयर हो, है ना। तो आपको थोड़े कीवर्ड्स यूज करने हैं। तो यहाँ पे मैंने सिंपल ये यूज किया है want step by step tutorials on how to grow a YouTube channel और want latest tips and tricks on how to grow, how to get more likes, how to grow, get more uh, views, how to get more views and uh, subscribers for your uh, YouTube uh, channel, ठीक है। Uh, if yes then uh, this uh, channel is uh, what you have been uh, looking for. We upload weekly videos on how to uh, how to grow a YouTube channel.
ठीक है, how to get, uh, more views on, uh, your, uh, videos and much more. Uh, don't forget to subscribe our channel, ठीक है। इसको और मैं थोड़ा सा इस पे काम कर सकता हूँ और इसको और इसमें थोड़े मैं एक दो कीवर्ड्स, uh, इंक्लूड कर सकता हूँ। और then अगर आपकी वेबसाइट है तो आप यहाँ पे, uh, अपने वेबसाइट का यूआरएल डाल सकते हो, ठीक है। सो ये मेरा वेबसाइट का यूआरएल डाल देता हूँ और अपने फेसबुक पेज वगैरह का यूआरएल यहाँ पे आप डाल सकते हो, ठीक है। अब मैं बस वेबसाइट का ही डालता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ सेव एंड कंटिन्यू। बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप ऐसे बना सकते हो। मेक श्योर थोड़ा डिस्क्रिप्शन आप अच्छा लिखो, ठीक है। ओके कर दिया, है ना। यहाँ पे आ गया मेरा लोगो। कभी-कभी ये तुरंत नहीं आता है तो थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप अपनी कैशेस वगैरह क्लीन करोगे तो आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Then यहाँ पे एक ऑप्शन है देखो कस्टमाइज चैनल का, ठीक है। तो आप कस्टमाइज चैनल जो ऑप्शन है इसको क्लिक करिए। अब जैसे ही आप कस्टमाइज चैनल ऑप्शन क्लिक करेंगे आपके पास काफी सारे यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। देखो यहाँ पे, अ, आपके पास अबाउट आ गया, जो मैंने यहाँ पे पहले लिखा था वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस ऐड कर सकते हो, है ना, ताकि लोग आपको कांटेक्ट कर सकें। तो आप यहाँ पे करोगे ईमेल, तो आप यहाँ पे अपना ईमेल ऐड कर लोगे, लोग यहाँ से आपको कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन देखो ऐड चैनल आर्ट, ठीक है। आप इसे क्लिक करोगे ऐड चैनल आर्ट को, तो आप यहाँ पे जो एक पीछे चैनल आर्ट होता है, कवर होता है, ये आप डाल सकते हो, ठीक है। तो आप एक कवर पेज बना लो और then आप उसको यहाँ पे अपलोड करते हो। तो अगेन मैं अगर कैनवा पे जाऊं और यहाँ पे मैं क्रिएट अ डिजाइन करूं और यहाँ पे जस्ट मैं सिंपल सर्च करूं यूट्यूब, तो देखो ऑप्शन आ गया यूट्यूब चैनल आर्ट, है ना। तो यूट्यूब चैनल आर्ट को क्लिक करो, अब आपके पास ये फॉर्मेट आ जाएगा। अब आप एक चैनल आर्ट डिजाइन कर सकते हो और उसको आप यूज कर सकते हो। देखो अलग-अलग तरीके के चैनल आर्ट्स यहाँ पे, अ, बने हुए हैं, है ना। तो से एक ये चैनल आर्ट है, से मैं इसी को यूज कर लेता हूँ। So learn how to grow your YouTube channel, ठीक है। और ये हटा देते हैं जो भी है, और एक मैं यहाँ पे टेक्स्ट लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ जो है और यूट्यूब कोर्स, ठीक है। और इसको पूरे को सेलेक्ट करो और यहाँ से लो न्यू नीटो यहाँ पे ले लिया मैंने और डाउनलोड डाउनलोड, ये हो गया मेरा चैनल आर्ट, ठीक है जी। वापस आए ऐड चैनल आर्ट और सेलेक्ट अ फोटो और ये रहा मेरा चैनल आर्ट। अब देखो ये थोड़ा सा साइज सही नहीं आ रहा, अगर आप यहाँ देखोगे तो डेस्कटॉप पे थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है और मोबाइल पे भी थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, है ना। तो थोड़ा सा साइज सही नहीं है, तो मेरे को ये थोड़ा सा साइज बेटर करना पड़ेगा। अब इसमें साइज में गड़बड़ी क्या हो रही है, सो, अगर मैं देखूं तो एक तो यूट्यूब कोर्स कट रहा है, है ना, अगर डेस्कटॉप और मोबाइल पे देखूं, और नीचे वाला सेक्शन भी कट रहा है। सो वापस एक काम करना पड़ेगा, हाँ पहली चीज़ तो ये करो, ये सारा उठाओ और थोड़ा सा नीचे कर दो, थोड़ा सा नीचे, और ये यूट्यूब कोर्स उठाओ और इसको थोड़ा सा छोटा कर दो और इसको सेंटर में कर दो और इसको भी थोड़ा सा छोटा कर दो और थोड़ा सा इसको सेट कर दो, राइट। अब फिर से डाउनलोड करो और दोबारा ट्राई करते हैं। अब देखते हैं कि सही सेट हो रहा है कि नहीं हो रहा। सो वापस आते हैं और इसको करते हैं कैंसिल और ऐड चैनल आर्ट और यहाँ से सेलेक्ट करो और ये रहा। अब देखो अब सही आ रहा है, है ना। थोड़ा सा अभी भी गड़बड़ है तो इसको थोड़ा सा और छोटा कर सकते हैं, ठीक है। मैं ऐसे रहने देता हूँ और इसको सेव कर देते हैं, सही हो गया, ठीक है, परफेक्ट। तो ये मेरा चैनल बन गया। यहाँ पे आप चाहो तो अपना ईमेल एड्रेस डाल सकते हो और ये हमारा आ गया होम। और यहाँ से जाओगे, क्लिक करोगे वापस तो आपका यहाँ पे क्रिएटर स्टूडियो आ जाएगा। क्रिएटर स्टूडियो के थ्रू आप अपने चैनल को मैनेज कर सकते हो, वीडियोस पोस्ट कर सकते हो, जो भी आप करना चाहते हो आप यहाँ से कर सकते हो, वीडियोस डाल सकते हो, बाकी सेटिंग्स यूज कर सकते हो। पहले क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक हुआ करता था, अब यूट्यूब ने ये अपना स्टार्ट किया है नया, ठीक है। और पहले क्लासिक हुआ करता था, तो आप चाहो तो वापस क्लासिक भी यूज कर सकते हो। काफी लोग क्लासिक यूज करने के यूज टू हैं, राइट, तो क्रिएटर स्टूडियो यूज नहीं करते, तो आप चाहो तो वापस क्लासिक यूज कर सकते हो या फिर आप क्रिएटर स्टूडियो यूज कर सकते हो, what ever you want, ठीक है जी। तो ये रहा मेरा चैनल और हमने इसमें सब कवर फोटो वगैरह लगा दिया है। So that's it. Make sure कि आप अपना यूट्यूब चैनल बना रहे हो और then आगे के लेसन्स में हम अब आगे की चीजें सीखेंगे, ठीक है। Thank you so much for watching this video.